Album toolkit से एल्बम डिजाइनिंग के दौरान आप आसानी से पोर्ट्रेट कटआउट्स भी आप अपने पेज में अप्लाई कर सकते हैं, डाल सकते हैं। ये देखिए ये कैसे करना है। यहाँ पर पोर्ट्रेट कटआउट का ऑप्शन दिया हुआ है। यहाँ पर देखिए मैंने कुछ पीएसडी कटआउट यहाँ पर डाल के रखा है, लोड करके रखा है और और यहाँ पर कुछ नॉर्मल जेपीजी इमेजेस को भी मैंने लोड करके रखा है। ये देखिए, ओके, ये जेपीजी इमेजेस हैं। आप चाहें तो जेपीजी इमेज को भी ऑटोमेटिक कटिंग करके अपने पेज में सेट कर सकते हैं। फॉर एग्जांपल ये देखिए, मैंने इसे सेलेक्ट किया, राइट क्लिक किया, automatic photo cutout from JPG, मैंने इस पर क्लिक किया और फोटो ऑटोमेटिक कट होके अपने पेज में जाके सेट हो जाएगी। ये देखिए, और इसे आप जहाँ भी चाहें रख सकते हैं। ओके, फॉर एग्जांपल मैंने यहाँ पर से ये फोटो सेलेक्ट किया, राइट क्लिक, ऑटोमेटिक कटआउट, ये फोटो भी यहाँ पर आके सेट हो गई है, जिसे आप छोटा बड़ा या रिसाइज करना चाहें वो आप कर सकते हैं। ये जो ऑटोमेटिक कटिंग का ऑप्शन है वो फ़ोटोशॉप के वर्जन सी सी 2019 से स्टार्ट होता है। अगर आप फ़ोटोशॉप का पुराना वर्जन इस्तेमाल करते हैं तो आप कटआउट करके उसका पीएसडी बना के आप रख लीजिए और फिर उन पीएसडी पे आप डबल क्लिक करके उन्हें भी आप अप्लाई कर सकते हैं पेज में। ये देखिए, मैंने इसे डबल क्लिक किया और वो पीएसडी कटआउट पेज में अप्लाई हो जाएगा। ये देखिए, ये पीएसडी कटआउट पेज में अप्लाई हो चुका है। इसे आप छोटा बड़ा जो भी करना चाहें कर सकते हैं, पेज में जहाँ पर भी रखना चाहें रख सकते हैं। तो इस तरीके से इस पोर्ट्रेट कटआउट ऑप्शन का इस्तेमाल आप कर सकते हैं एल्बम डिजाइनिंग के दौरान।